नमस्कार दोस्तों कैसे आप सभी लोग आसा करते हूं बढ़िया होंगे तो स्वागत आप सभी का आपके अपने पैरे मल्टी परपाच चैनल पर इछाने के तन आये निक जेनिया आफ डेशनियसन में और यहां पर हम लोग वीडियो के रिए एक्जाम के लिए लगातार कु जहां पर हम लोग general science के questions को discuss करने जा रहे हैं और यह वो question science के हैं जो पिछले exams में previous year में आपके सामने पूछे गए थे तो बिना इस समय को बरबात करते हुए बढ़ते हैं आज के अपने पहले question क्यों और देखते है पहला question क्या है question नमर बन आपके सामने है लिखा हुआ है नमर कित मैंसे कौन सा सबसे अधिक तन्य धातू है तन्य धातू का मतलब क्या होता है जिसको खींचा जा सकता है यानि कि कोई ऐसी धातू आपको बताने है जिसको सबसे ज़्यादा खींचा जा सकता है तो वो आपको बताना है क्या सोना है क्या तामा है क्या प्लाटनम है या फिर चांदी है तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि जो हमारे गोल्ड स्मित होते हैं यानि कि जो सोने का कार करते हैं वो गोल्ड को क्या करते हैं पिगलाते हैं और पिगलाने के बाद किसी भी प्रिकार का उनको की छमता को कहते हैं दातुओं का तापमान बढ़ने पर उनकी तन्यता कम हो जाती है क्योंकि तापमान बढ़ने पर दातु कमजोर हो जाती है एक ग्राम सोने से करीब दो किलोमेटर लंबर तार बनाया जा सकता है तो सोच लो कितनी ज्यादा उसमें तन्यता पाई जाएगी म यानि कि इसमें current और heat दोनों ही आसानी से transfer हो सकते हैं और जो हवा और अधिकांस अभी कर्मकों से आप रहाए थे मतलब जो सोना है वो आपका normal स्थिती में हवा से react नहीं करता इसलिए जो बहुत सारे लोग हैं सभी लोग आभुसन के रूप में किसका प्रयोग करते हैं गोल्ड का प्रयोग करते हैं क्योंकि ये non-reactive metal है in most of the cases तो option number one correct हो जाएगा next question number two आपके सामने है द्धनी तरंग यानि आपके बात की जा रही कि इनकी sound wave की बात की जा रही है तो sound wave का जो आपका वेग होता है sound wave की जो velocity होती है वो पूचे गई किस माध्यम में सबसे अधिक होती है ठीक है जैसा कि आप लोग जानते हैं यह मैंने आपके तीन चीज़ बताई है एक है solid एक है liquid एक है gas solid के जो molecules होते हैं वो closely packed होते हैं यानि कि बहुत आपस में चिपके हुए होते हैं और अगर comparison करें liquid की तो वो solid से थोड़ी दूर दूर होते हैं और अगर वही हम gas की बात करेंगे तो वो बहुत जाज़त दूर दूर होते हैं यह आपका solid है, यह liquid है, यह gas है ठीक है तो यहाँ पर जब आपकी sound wave जाएगी इस परकार से तो sound wave क्या करेगी इस वाले molecule को hit करेगी और यह वाला sound wave की energy को अगले वाले molecule को transfer कर देगा यह अगले वाले को transfer कर देगा तो आप देख रहे हैं कि इसके जो molecules हैं solid में बहुत ही closely यानि past past packed है जिसके कारण से जो आपकी sound energy है या sound wave है वो आसानी से travel कर जाएगी speed के साथ और वही liquid में थोड़ा दूर है तो इसमें थोड़ा comparatively कम तैय करेगी और वहीं gas में सबसे कम तैय करेगी तो आगर दौनी तरंगों की wake की बात करें तो सबस्यादा किसमें होता ठोस में होता है और उसलिए option number C correct हो जाएगा ठीक है और पूरा मैं आपको बता चुका हूँ कैसे होता है फिर भी यहाँ पे अश्टा जनकारी है जिनको आप पढ़ भी सकते है और जो दौनी तरंगों की चाल होती है वो हवा में कितनी होती है 330 मीटर पर सेकेंड होती है मजबूत इस्टी लनी सॉरिड की बात करेंगे और अगर हम बात करेंगे पानी में पानी में जो साउंड वेप की स्पीड होती है वो होती है 1480 मीटर पर सेकेंड तो यह सारी आपको छोटी चोटी जानकारी है बिल्कु याद रखनी है क्योंकि फैक्शल कोश्चन भी बन सकते हैं आपके सामने ठीक है क्योब लिकीट में अक्यों में नहीं होती है इसको बोलते में एर विक रश्पराशन जब कोई भी कर घुए कर में फ्यटा हो रोटी है battling यहांधτοğ गलत हो जाएगा वहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो किसकी आवसकता होती है, sunlight की आवसकता होती है, यानि सूर का प्रिकास, और साथ ही साथ में carbon dioxide, इनकी आवसकता होती है, इनकी अवसकती के कारण, और साथ में का आपका पर्ण हरेथ, जिसको क्या बोलते है, जो आपका green pigment पाया जाता है, प नंबर बन हमारा करेक्ट हो जाएगा ठीक है और यह पूरी प्रिक्रिया मैंने आपके सामने जो बताई है वह यहां पी लिखिए कारवन डेक्साइड ठीक है पानी और प्रिकास इसकी उपस्तिती में ग्लुकोज और ऑक्सिन बनती है ठीक है यह आपने देख लेना ओके नेस कर देता है अलकोछल में सराब में गनवर कर देता है तो उसका नाम है जाय्मेज बदलने में उपयोग किया अपने प्रिजनेंड की प्रिक्रिया के लिए अन्य जानवरों पर बून पोस्ट क्या है जिनको इंग्लिज में एंडोस्पर्म भी कहते हैं अधिकांस एंडियोस्पर्म पौधों में मौझूद होता है जो की परणाम सरूप बनता है उनमें जब फर्टलाइजिशन हो जाता है तब की बात किया हो रही है आप एंडियोस्पर्म में या दो धुर्वी नाविक और नर युगमुकों से एक किसनलयन के परणाम सरूप बनने वाली एक नई सरचना है जिसको बोलते है भूंड पोस ठीक है तो यह मैंने आपको बता दिया इसका correct answer एंडियोस्पर्म भी मिल जाए तो भी लगा सकते है पॉनेंट होते हैं और सी गरेक्ट हो जाएगा मशलियां किस जगत से आती है एने मिलिया यह भी आपको धर रखना है क्योंकि कुछन आपसे भी बन सकता है कि कौन सा जियो जन्तु जो ब्रांचेस की गई है साइंस में पशू जीव जन्तुओं की वह किस जगत से आता है त बीच मशली का परिसंजनतर सबसे सराल है किलोम के माध्यम से रख्त हिरदा से सरीर में एक तरफा प्रवाहित होता है सरीर से रख्त आलंद में एकत्र होता है नेला रख्त को गलफणों यानि इनको गिल्स कहते हैं मैं पंप करती है जहां गैसी है ट्रांस्परेशन गैसी किससा देखाए देगा जैसे कि आप जानते हैं कि आकास हमको डिन में नीला दिखाइडेता है क्यbecκ anal करना हो करके आकास हमको कैसा दिखाए देता नीले किलर का दिखाई देता है और अगर हमारे यहाँ पे बाइव धार नहीं होता थीक आधा तो यहाँ पूरा प्रिकरिदलन की घटना है जो मैंने आपको समझा दी है नेस्ट कुश्चन नमबर 8 है कांसा इसको ब्रॉण्ज भी कहा जाता है किसकी मिस्रदात हुए तो कौन-कौन सी दो मैटल्स है जिनको मिला करके ब्रॉण्ज यानि कौन सा बनाया जाता तो वह तावा और टिन ठीक है तावा और टिन को आप एक निश्चे तनपास में हो आपकी ठीक है बैस्ट्री में हमेशा H2SO4 जिसको बोलते हैं Sulfuric Acid इसी का पिर्योग किया जाता है तो आपसन नमबर C करेक्ट हो जाएगा ठीक है H2SO4 जिसको कहते हैं Sulfuric Acid भी इसको कहते हैं और जो एस्टिक अमले CS3CWH जिसे एथोनाइक अमली भी कहा जाता है ठीक जो नाइट्रिक अमल है जो फसेलों का यूरिये अ अध बेटरी का पूछा गया था तो अब्सटर नमबर 10 देखते हैं दाब को बोलते हैं, प्रेशर, प्रेशर मापनी को ऐसा unit है यानि कि السैब पद्यतीक में जो दाब होशको मापनी का मात्रा कूछा गया या तो वह और एक पास्कल पराबर होता है एक न्यूटन पर्तिबर्ग मीटर एक जोति तिप्रदा की मातर क्या है केंडिला है और तापमान का एसा ही मातर क्या है एंप्यर है तो यह सारी जानकरिया भी आपको दिमाग में बना के रखने है ठीक है नेस्ट कूशे नमर 17 देखते हैं को सुद्ध किस प्रकार से बनाया जा सकता है तो अगर आप उसमें फिटकरी डाल देंगे तो भी उसको प्युरिफाई कर सकते हैं और अगर आप उसको वाल देंगे तो भी उसको प्युरिफाई किया जा सकता है तो इसलिए हम कह सकते हैं कि दोनों ही हम option हमारे बिल्कुल करेक्ट है असुद जल कुछ अन जाओगे जैसे क्लोरीन, फ्लोरीन, रेत, भारी धातुमों और अनसर आसानों के साथ इसको मिली हुई चीज़ें होती हैं और हमें दोनों तरीकों से जल की आसानी को सुद्ध कर शकते हैं फिटकरी डाल करके फिटकरी अलुमिनिय सही हैं ओके नैस्ट कुछिय नंबर यह हमारा कौन सा था इसके पहले सिक्स्टीन मैंने लगता नाइन था यह फिर टैन हुआ फिर यह 11 था अब नैस्ट कुछिय नंबर 12 आपके सामने है ठीक है लाल टैन की जो मुम बत्ती में मिट्टी का तेल ऊपर चाड़ने का क्या कार किस्ट प्रकार की घड़ना क्या कहलाती कैस्ट कहलाती है इसलिए कह सकते हैं ऑप्सन नंबर हमारा सी सही है किस्कत या किस्कत नली इसको सोसक सामगरी में तरल की प्रवरती सतय तनाओ के परणाम सरूप जो सरफिस टेंसन होता है उसको पर गिरने या बढ़ने का कार करती ह इस गड़ना को किस्कत तो कहते हैं तो आप्सन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा नैश कोशन नंबर थर्टीन है रक्त में या बलड में कैल्सियम का इस्तर किस हार्मोन द्वारा बनाया रखा जा सकता है तो उस हार्मोन का नाम आपको बताना है जिससे कैल्सियम का इस्तर बन या में उत्यजित करने के लिए रक्त जैसे द्रव उतक में ले जाया जाता है पैराथार्मोन हर्मोन की बात करेंगे मानो सरीर में रक्त कैल्सियम का इस्तर पैराथाइराइड हर्मोन त्वारा नियंत्रित किया जाता है इसका सौर्ट फॉर्म क्या है PTH पैराथाराइड ठी कि इस तर को क्या करता है बैलेंस करता है option 1 correct हो जाएगा next question 14 आप के सामने कौन सी रुधिर कणिका यानि कि कौन सी ब्लेड कणिका है जिससे रुधिर क्लॉटिंग में help करती है ब्लेड क्लॉटिंग की बात कि जा रही है तो सब भी लोग जानते हैं कि कि ब्लेड क्लॉटिंग बिम्बाडू का जाता है इक अलुंड का जाता है तो यह आपको दिमाग बताना है जली बीम्बाडू बोलते हैं क्या बोलते हैं बीम्बाडू, option number second correct हो जाएगा बिम्बाडू को थ्रॉम्बो साइट की रूप में भी जाना जाता है बीम्बाडू छोटी रखते को जिका होगा vitamin k vitamin k ki अगर कि प्रेक्ति क्मी है alleen के क्मी से प्लेटेट्स की इसका कम हो जाती है दो पाती है इसको खुट लगती है तो निकलता ही रहता है तो यह सारी जानकारिया आपको बिलकुल धियान में और हैं बढ़ते हैं आज की last करते हैं तो यहां पर और भी सारी की जानकारियां दी गई है तो जो मैंने आपको पता दिया है अब दोस्तों तो यह हमारे बूपंता कुश्चन थे जिन जो साइन्स एलेटेड थे और इनके वह कुश्चन है जो कई बार एक्जाम में पूछे गए हैं और इनके रिपीट हो गया है वह अनलैसिस आपके लिए बहुत ही महत्मून होने बाला है तो दोस्तों इसी प्रकार के नेस्ट प्रैक्टिस सेसन में हम लोग आपसे मिलेंगे तो अपना सपोर्ट बिलकुल बना रखें और लगातार प्रैक्टिस करते रहिए और अपना ध्यान रखिए और अग सब्सक्राइब जरूर किजिए और वीडियों को सेर भी किजिए थैंक्यू बाई बाई